आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ नीचे से हमने क्या किया उसमा दिया तो जब आप उसमा दोगे तो क्या होता है जो जल के अडू होते हैं ठीक उनके बीच एक आंतरिक बल लगता है ठीक तो इतनी ज़्यादा इसका तापमान बढ़ा दो मतलब इतना ज़्यादा इसका उसमा दे दो कि ये अपने आंतरिक बल को पार कर जाए ठीक है तो कह देंगे कि ये पानी उबल गया ठीक है और ये आंतरिक बल को पार कर जाए मतलब ठीक ये हमने उस्मा दे रहे है ठीक उस्मा जब आप दे रहे हो इसको जल को तो यह अंत्रिक बल को पार कर जाए तो हम कहेंगे पानी उबल गया तो क्या होता है जब इनको बीच में इसको उसमा देते तो इनके बीच के जो आकर्सड बल होता है आकर्सड बल यानि कि अट्रेक्शन फोर्स दोनों जो एक दोसरे जिससे आकर्सित होते हैं उसे आकर्सड बल करते हैं वो आकर्सड बल कम होता है तो फिर क्या होता है बच्चो जब इनको एक दे रहे हैं तो अडू दूर दूर जा रहे हैं मतलब आकर्सड बल कम हो रहा और यह च्ड़ों बहुत तेजी में भागते हैं, मतलब गति जुर्जा क्या होती है? उसकी काईनिटीक एनर्जी क्या होती है? वो बढ़ने लगती है. ठीक है? और जब यह आंत्रिक ब्ल को पार कर जाते हैं, तो हम कहते देते हैं, पानी, जो है, वो उभल गया. और इस प्रक्रिया को क्या बोलते है इस प्रक्रिया को बोलते है बच्चो वास्पी करड ठीक है तो द्रव का गैस में परिवर्तन होता है तो द्रव इसी तरह गैस में परिवर्तित होता है ठीक है द्रव इसी तरह गैस में परिवर्तित होता है ठीक क्यों होता है देखें जब यहाँ पर जब वो अपनी जब कोई भी द्रव जब द्रव की बात कर रहे हैं जब द्रव अपने आंत्रिक बल को पार कर जाए ठीक है उसमा यह तो सिंपल लेंग में लिख रहा हूं उसमा देने से तो उसी को क्या बोलते हैं उसी को बच्चे बोल देते हैं वास्पी कर ठीक है? धन्यमाद.